भारत ने आज अपना नाम अंत्रिक्ष महाशक्ति स्पेस पावर की रूप में दर्ज करा दिया है। अब तक दुनिया के तीन देश अमेरिका, रूश और चीन को यह उपलब्दी हासिल थी। अब भारत चौथा देश हैं जिसने आज यह सिद्धी प्राप्त की है। हर हिंदुस्तानी के लिए इससे बड़े गर्व का पल नहीं हो सकता है। कुछी समय पूर्व हमारे वैज्यानिकों ने अंत्रीक्ष में स्पेस में तीन सो किलोमेटर दूर एल ए ओ लो अर्थ आर्बिट में एक लायू सेटलाइट को मार गिराया है। एलियो लो आर्बिट में यह लायू सेटलाइट जो की एक पूर्वा निर्धारित लक्ष था। उसे एंटी सेटलाइट ए सेट मिसाइल द्वारा मार गिराया गया है। सिरफ तीन मिनिट में सभलता पुर्वत यह आप्रेशन पुरा किया गया है। मिशन शक्ती यह अत्यंत कठीन आप्रेशन था। जिसमें बहुत ही उच्च कोटी की तकनीकी क्षमता की आवशक्ता थी। बैज्यानिकों द्वारा सभी निर्धारित लक्ष और उद्देश प्राप्त कर लिये गये हैं। हम सभी भारतियों के लिए यह गर्व की बात हैं। यह पराक्रम भारत मेही विक्सीत एंटी सेटलाइट एसेट मिसाइल द्वारा सिद्ध किया गया है। सर्व प्रथम मैं मिशन सक्ति से जुड़े सभी डियारेडियों वैज्यानिकों अनुसंधान करता हूं तथा अन्य समंदित कर्मियों को बहुत बहुत बधाई देता हूं जिनोंने इस असाधारन सभलता को प्राप्त करने में योगदान दिया। आज फिर उन्होंने देश का मान बढ़ाया है। हमें हमारे वैज्यानिकों पर गर्व है। अंतरीक्ष आज हमारे जीवन सैली का एक महत्वपुन हिस्सा बन गया है। आज हमारे पास परियाप्त संख्या में उपग्रह उपलब्द हैं जो अलग-अलग छेत्रों के विकास में अपना बहुमुल्य योगदान दे रहे हैं। जैसे क्रिशी, रक्षा, सुरक्षा, आपदा प्रबंधन, डिजास्टर मेनेजमेंट, संचार, कॉम्मिनिकेशन, एंटर्टेन्मेंट, टीवी, मौसम की जानकारिया, नेविगेशन, शिक्षा के खेत्र में, मेडिकल के खेत्र में। ऐसे अनेच खेत्र है, हमारे उपग्रहों का लाब सभी को मिल रहा है। चाहे वो किसान हो, मच्वारे हो, विद्यारती हो, सुरक्षा बल हो, दूसरी और, चाहे वो रेलवे हो, हवाई जहाज हो, पानी के जहाज हो, या परिचालन की कोई भी बात हो, इन सभी जगह उपग्रहों का उप्योग किया जा रहा है। विश्व में स्पेस और सेटलाइट का महत्व बढ़ते ही जाने वाला है, शायद जीवन इसके बिना अध्वरा हो जाएगा, ऐसी स्थिति में इन सभी उपकरोनों की सुरक्षा पुक्ता करना भी उतना ही महत्वपूर है। आज की एंटी सेटलाइट एसेट मिसाइल भारत की सुरक्षा की दुरुष्टी से और भारत की विकास यात्रा की दुरुष्टी से देश को एक नई मजबूती देगा। मैं आज विश्व सबोदाय को भी आस्वस्त करना चाहता हूँ कि हमने जो नई शम्ता प्राप्त की है या किसी के विरुद्ध नहीं है या तेज गती से आगे बढ़ रहे हिंदुस्तान की रक्षात्मक पहल है। भारत हमेशा से ही अंत्रिक्ष में हत्यारों की होड के विरुद्ध रहा है और इससे इस नीती में कोई बडलाव नहीं आया है। आज का यह परिक्षा किसी भी तरह के आंतरराश्य कानून अथवा संदी समझोतों का उलंगन नहीं करता है। हम आधूनिक तक्निक का उपयोग देश के एक सो तीस करो नागरिकों की सुरक्षा एवं उनके कल्यान के लिए ही करना चाहते हैं। इस छेत्र में शांती और सुरक्षा का माहूल बनाने के लिए एक मजबूत भारत का होना आवशक है। हमारा सामरिक उदेश शांती बनाए रखना है ना कि युद्ध का माहूल बनाना। प्यारे देश्वासियों भारत ने अंतरिक शेत्र में जो काम किया है उसका मूल उदेश भारत की सुरक्षा भारत का आर्थिक विकास और भारत की तकनीकी प्रगती है। आज का यह मिशन शक्ती इन सपनों को सुरक्षित करने की और एक एहम कदम है जो इन तीनों स्तंभों की सुरक्षा के लिए आवशक था। आज की सभलता को आने वाले समय में एक सुरक्षित राष्ट, समर्द राष्ट और शान्ति प्रियर राष्ट की और बढ़ते कदम के रुपे देखना चाहिए। यह महत्वपुण है कि हम आगे बढ़ें और अपने आपको भविशकी चुनवत्यों के लिए तैयार करें। हमें बविशकी चुनवत्यों का सामना करने तदा अपने लोगों के जीवन स्तर में सकारात्मत बढ़लाव लाने के लिए आदुनिक तक्रिक को अपनाना ही होगा। सभी भारतमासी बविशकी चुनवत्यों का सामना आत्म विश्वात से करें और सुरक्षित महसूस करें। यही हमारा लक्ष है। मुझे अपने लोगों की करमणता, प्रतिवध्यता, समर्पान और योगता पर पूर्ण विश्वास है। हमनी संदे एक जुड होकर एक शक्तिशावी, खुशाल और सुरक्षित भारत का अंदिर्बान करें। मैं ऐसे भारत की परिकल्पना करता हूँ, जो अपने समय से दो कदम आगे की सोच सके और चलने की हिम्बत भी जुटा सके। सभी देशवास्यों को आज की इस महान उपलब्दी के लिए बहुत-बहुत बधाई, बहुत-बहुत छुप कामना हैं और इस पराक्रम को करने वाले सभी मेरे साथ्यों को फिर एक बार अभिननन करता हूँ। बहुत-बहुत धन्यवाद भारत माता कीजे। भारत माता कीजे। भारत माता कीजे। बहुत भारत माता कीजे। ऑले से अदिर प्राद माता कीजे। लिए भारत माता कीजे। भारत माता कीजे। झाल झाल